प्रेम भगवान से ही हो सकता है, क्योंकि या तो भगवान से होता है या जिससे होता है वो भगवान हो जाता है।
हम्म।
कभी love you कहना होता है तो मैं I love you नहीं बोलता, क्योंकि मेरी समझ में अगर आई है तो love कैसे है?
हाँ। हाँ।
खोजा सकल जहां पर पर पाया तेरा पता नहीं, अब पता मिल गया तेरा तो मेरा पता नहीं।
हम्म। <laughs>
You always have to tap on the happiness.
Ji.
Negativity तो चारों तरफ से अपने आप आएगी आएगी। प्रेम में समझ ज़्यादा आ जाती है, समझाया ज़्यादा नहीं जाता।
हम्म।
You have to always make good friends.
Hmm.
If you have good friends, उससे ऊंचा कोई दुनिया में संबंध नहीं होता।
आज के इस AdornTalks हिंदी podcast special episode में we have someone really special, जिनके मैंने इतने सारे पॉडकास्ट देखे जहां पे मैंने उनको देखा राधा रानी के बारे में बात करते हुए, श्री कृष्ण के बारे में बात करते हुए, राधा रानी श्री कृष्ण सबके प्रेम के बारे में बात करते हुए, और बहुत सारी उनकी कथाएं, बहुत सारी उनकी भागवत कथाएं, बहुत सारी ऐसी बातें जो आपको लाइक आपका दिल छू जाए। और जब कोई चीज मेरा दिल छू जाती है तो मेरा मन करता है मैं आप सबके लिए ये सारी चीजें लेके आऊं। अब हमने बात क्या करी, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम लाए किसको इस टॉपिक के लिए। हम लेके आए श्री पुंडरीक गोस्वामी जी को। पुंडरीक गोस्वामी जी से हमने बात क्या करी है, हमने आपकी बात करी है। आप सबने लाइफ में कभी ना कभी प्यार महसूस किया होगा, आप सब अपनी लाइफ में कभी ना कभी प्यार में गिरे होंगे, आप सब कभी ना कभी अपने प्यार में थोड़े से ठोकरे खाए होंगे, थो-, किसी किसी के दिल टूटे होंगे, किसी को बहुत अच्छा प्यार मिला होगा। और इन सब चीजों में प्यार वर्ड एक कॉमन था। मैंने इनसे पूछा कि राम सीता का क्या प्रेम है, राधा रानी जी का, श्री कृष्ण जी का क्या प्रेम है, शिव जी और पार्वती जी का क्या प्रेम है। हमने इसमें प्रेम को समझा और सिर्फ प्रेम को नहीं समझा, सिर्फ भगवान की बातें नहीं हुई हैं, यहाँ पे आपकी भी बातें हुई हैं। आप हर बार किसी से प्रेम करते हैं, आप हर बार फंसते हैं। प्रेम एक ही बार होता है या बहुत बार होता है? प्रेम कितने प्रकार के होते हैं और किस किस से किया जा सकता है, और एक्चुअल में प्रेम क्या है। इस पॉडकास्ट में अगर आप डिप्रेशन से जा रहे हैं, किसी भी सर्कमस्टांसेस के हिसाब से, आप बहुत खुशी वाले फेज में जा रहे हैं, किसी भी सर्कमस्टांसेस के हिसाब से, ये पॉडकास्ट I feel संपूर्ण है। हमने जाना है कि प्रेम बंधन है या आजादी है, और सबसे बड़ा सवाल, क्या आपको आज के कलयुग में प्रेम करना चाहिए? और सबसे चैलेंजिंग मेरे लिए था आज के जमाने के हिसाब से बात करना। मैंने श्री पुंडरीक जी से बात करी थी relationships के बारे में, हमने बात करी थी situationships के बारे में, हमने बात करी लिव इन के बारे में, और हमने सारी वो बातें करी जो थोड़ा मैं डर रहा था पूछने में कि कैसे पूछूं, बट मैंने पूछा because you guys matter. And आप सबके यही सवाल है, आप सबकी यही समस्या है, और ये सारी समस्या का समाधान लेके आया है ये AdornTalks का हिंदी Podcast episode. और सिर्फ इतना ही नहीं, जब हम प्रेम की बातें कर रहे थे, जब हम सारी ये बातें कर रहे थे, तो मैंने उनसे उनकी वाइफ के बारे में, उनकी जीवन संगिनी के बारे में और सारी बातें निकलवाई। इसके नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको उनकी लाइफ पार्टनर के साथ, उनकी वाइफ के साथ, उनकी अर्धांगिनी के साथ बातें करता देखूंगा, जहां पे हमने और डेप्थ में इस कॉन्सेप्ट को लेके गए। और सेकंड एपिसोड में हम और ज्यादा डेप्थ में गए, हम वेस्टर्न मॉडर्न प्रेम को समझे, हमने स्पिरिचुअल प्रेम को समझा, और हमने जाना कि क्या पुंडरीक गोस्वामी जी और उनकी वाइफ रेणुका जी का प्रेम कथा है। तो अगला एपिसोड इससे भी ज्यादा डेप्थ में है। अगला एपिसोड मतलब I want कि आप ये दोनों एपिसोड कंटिन्यूशन में देखें। हम एक ही वीक में ये दोनों रिलीज करेंगे।
And this is it. आपको प्रेम के बारे में इतनी क्लैरिटी मिलेगी कि आप किसी भी फेज में हो, आप बहुत अच्छे फेज में हो, आप डिप्रेशन में हो, आप ब्रेकअप से जूझ रहे हो, आप बहुत लाइक किसी के साथ नए नए प्रेम में पड़े हो, this episode is for you because इधर प्रेम शुरू होता है और इधर ही प्रेम खत्म होता है। सो, प्रेम से इस एपिसोड को एंजॉय करें, प्रेम से इस एपिसोड को समझे, प्रेम से इस एपिसोड को देखें। Radhe Radhe. So enjoy AdornTalks Hindi podcast, enjoy yourself. नमस्ते सर, welcome to AdornTalks Hindi podcast.
नमस्ते, राधे Radhe.
मैं बहुत खुश हूँ आपके साथ पॉडकास्ट करके एंड बहुत अच्छा और मैंने पहले भी पॉडकास्ट में बताया। uh, आज का टॉपिक ये मंथ चल रहा है वैलेंटाइन वीक। इस मंथ में लाइक हम डालेंगे पॉडकास्ट बाद में, बट एनर्जी बहुत हाई होती है। uh, और मेरे को हमेशा से ना लाइक मैं बहुत टीनेज भी, हमने स्कूल टाइम और बहुत सारे लोग रिलेट भी करेंगे कि हमने स्कूल टाइम में या कॉलेज टाइम में या ऑफिस टाइम में कहीं ना कहीं कभी ना कभी प्यार को महसूस किया, पर हम सब कंफ्यूज हो जाते हैं कि प्यार क्या है, प्रेम क्या है। सो, हमने लाइफ में कभी ना कभी प्यार महसूस किया है, प्रेम महसूस किया है, और बहुत सारे तरीके के होते हैं। एक हमारा फैमिली के साथ होता है, बट आज हम स्पेसिफिक मैं जानना चाहता हूँ जो एक रिलेशनशिप वाला एंगल होता है अपोजिट जेंडर के साथ। सो, और जब भी हम आइडलाइज करते हैं तो हम राधा कृष्ण जी को करते हैं, हम राम सीता जी को करते हैं, बट उसमें भी बहुत अलग प्रिंसिपल्स आते हैं, बहुत ज़्यादा अलग डिबेट्स आती है, बहुत ज़्यादा अलग थॉट ऑफ माइंड्स आते हैं। सो क्लैरिटी चाहिए इस टॉपिक पे, और बहुत ज़्यादा टीनेजर्स, बहुत ज़्यादा हम लोग इसको कॉम्प्लेक्स करते जाते हैं। तो सबसे पहला सवाल, प्रेम क्या है सर?
<clears throat> नारद जी ने अपने भक्ति सूत्र में कहा है, जो मुंह से न कहा जा सके वो प्रेम है।
वाह।
<laughs> जो अनएक्सप्रेसिबल हो, ओनली एक्सपीरियंसिंग हो, वो प्रेम है।
हम्म हम्म
तो टेक्निकली हम अट्रैक्शन को कई बार प्रेम में कंफ्यूज कर देते हैं।
राइट।
जो कभी कम ना हो सके वो प्रेम है।
हम्म
डेफिनेटली जो एक ही सेकंड में हो वो प्रेम है, पर उसके बाद में वो किसी भी क्रम से कम ना हो सके।
ओके
मैं एक और बात कहता हूं कि प्रेम भगवान से ही हो सकता है।
जी
क्यों? क्योंकि जिससे प्रेम होता है वो भगवान हो जाता है।
हाँ, wow, this is beautiful.
<laughs> हाँ, उसके नीचे वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करता।
राइट.
तो जिस क्षण सामने वाला आदमी आपको भगवान के लेवल पर लगने लगे, उस लेवल का बन जाए कि इक्वल टू गॉड हो जाए।
हाँ हाँ जी।
इसलिए मैं कहता हूँ भगवान प्रेम, प्रेम भगवान से ही हो सकता है, क्योंकि या तो भगवान से होता है या जिससे होता है वो भगवान हो जाता है।
हम्म राइट।
इसीलिए ये सब प्रेम है। प्रेम फिजिकल अट्रैक्शन नहीं है, प्रेम मेंटल सेटिस्फेक्शन नहीं है, प्रेम इंटेलेक्चुअल कंक्लूजन नहीं है।
हम्म। हम्म।
<laughs> ये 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 तीनों एस्पेक्ट हम लोग सोच के सोचते कि this is fine.
हाँ जी, वाह, Perfect. Physical वाले को अभी हम थोड़े देर बाद टच करेंगे। uh, जो आपने मेंटल वाला बोला कि मेंटल सेटिस्फेक्शन, हम लोग इसी में कॉम्प्लेक्स कर देते हैं कि हमें लगता है कि यार हमारे को फिजिकली अट्रैक्शन नहीं हो रही, तो वो एक वो जो एक जो हवस वाला एक वर्ड होता है कि हमारे को हवस वाला एलिमेंट नहीं आ रहा, तो इसमें ये वाला आ जाता है कि नहीं मेरे को मेंटली बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन हो रही है कि मेरे को उससे बात करने का मन करता है, मेरे को उसी के थॉट्स आते हैं, और अगर वो नहीं भी है सामने वाला तो मैं कॉन्टिन्यूस उसी से ही बातें कर रहा हूँ और मेरे को आंसर्स भी मिल रहे हैं।
यस,
तो ये क्या चीज़ है और इसमें कैसे कंफ्यूज हो रहे हैं हम?
प्रेम का वो भी एक सिम्टम होता है, it's a part of it, ऐसा नहीं, पर वो वहीं तक खत्म नहीं होता।
right. हम्म, हम्म।
मतलब कहने का मतलब कभी ये स्टेज आ जाए कि मन भी डामाडोल होने लगे तो भी जो कम नहीं हो वो प्रेम है।
जी। हाँ।
ऐसा नहीं है कि जब प्रेम हो जाता है तो मन की बातें समझनी नहीं होती।
जी।
एक चीज मैं सच बात बताऊं, जो हमें समझता हो,
हाँ जी।
मतलब जिसको हमें समझाना पड़े वो प्रेम नहीं है।
राइट। हाँ।
जो समझना शुरू कर दे।
हम्म।
तो जहां मैं बहुत सरल भाषा में आपसे कहूं, जहां शब्द कम होते जाएं, समझ ज्यादा होती जाए।
साइलेंस होता जाए।
नहीं, समझ ज्यादा, जहां जहां कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा चीज समझाई जा सके, यही तो सबसे बड़ी अंडरस्टैंडिंग है।
हाँ। राइट। हाँ जी।
तो मैं ये नहीं कह रहा कि हमें जहाँ मेंटल पीस होती है वहाँ हमारे अट्रैक्शन नहीं होता, पर हम उसको फ्रेंडशिप कह सकते हैं, हम उसको अंडरस्टैंडिंग कह सकते हैं, हम उसको एक प्रकार से गुड लिंक कह सकते हैं, कंपेनियनशिप कह सकते हैं, प्रेम नहीं कह सकते।
हम्म। हम्म। जी। कंपेनियनशिप हो गया। हाँ।
मैं ये कह, आप जो प्रश्न कर रहे हैं वो प्रेम अलग स्तर पर है और डिवाइन ही हो सकता है।
जी।
It's a good companionship अगर आपका दिल कहीं बहुत अच्छे से कंक्लूजन पाता है।
राइट। हम्म।
It's a good companionship. If there is a good intellectual bonding, it's a good understanding.
Hmm. Okay.
But एक चीज समझना, फिजिकल अट्रैक्शन की एक आयु होती है, उसके बाद में उसकी एक डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी है, इकोनॉमिक्स में कहते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसके बाद में फिर मन आगे आके खड़ा होता है, फिर मन का भी एग्जॉस्ट होने का एक पीरियड होता है, फिर बुद्धि आकर खड़ी होती है, बुद्धि के भी एग्जॉस्ट होने का एक पीरियड होता है, पर उसके बाद भी कोई ना कोई चीज सर्वाइवल हो जाती है।
हाँ। हम्म, हम्म। राइट। राइट। हाँ।
इसका मतलब कहीं डीप कोर में पेन, प्रेम खड़ा हुआ है और वो पेन को रिलीव कर रहा है।
हम्म।
तो मैं ये कह रहा हूं, इन सब अंदाजों से कहा जा सकता है, पर पहली बात यही है कि जहां जो प्रेम वही है जो कहा नहीं जा सकता।
जी।
एक मैं आपको छोटी सी चीज बताऊं कि कभी love you कहना होता है तो मैं I love you नहीं बोलता, क्योंकि मेरी समझ में अगर आई है तो love कैसे है,
हाँ जी। हाँ। हाँ। जी, मेक सेंस।
है ना?
हाँ।
जहां।
मैं है तो तू नहीं, जहां तू है तो मैं नहीं।
हाँ। राइट।
प्रेम गली अति सांकरी वा में दू न समाई।
वाओ।
या तो आई हो सकता है या यू हो सकता है।
हाँ।
<laughs> I love you कैसे हो सकता है?
हम्म।
एक तो उसमें डिसॉल्व हो ही जाएगा। ये तो मैं, हम लोग डिवाइन प्रेम की बात कर रहे हैं और प्रेम ऑलवेज डिवाइन ही होता है।
जी। हम्म, प्योर है।
जो दुनिया की बात है वो गुड कंपेनियनशिप है, गुड अंडरस्टैंडिंग है, अट्रैक्शन है, ये सब चीज़ें खड़ी हैं और प्रेम का एक आभास है, मैं यूं कहूँगा, क्योंकि वो भगवान से ही हो सकता है।
राइट। हम्म।
मैंने कहा वो भगवान बना देता है सामने वाले को, उसका एक, एक शेडो है।
जी। हम्म।
तो हम दुनिया में अगर कहीं भी अच्छे चलते हैं तो हमें अच्छी बात है, फिजिकल कंपैटिबिलिटी भी देखनी चाहिए, मेंटल भी देखनी चाहिए, इंटेलेक्चुअल भी देखनी चाहिए, और इस सब के साथ साथ ये सब विचार करते हुए पूरा समय दे के हमें किसी भी दुनिया में रिलेशनशिप को आगे ले जाना चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म। परफेक्ट। ओके, आपकी बातें बहुत सूदिंग और हीलिंग है।
हाँ।
सो, एक और टॉपिक पे आता हूँ जो इसी के बाद आता है कि बहुत सारे कपल बनते हैं, लॉन्ग टर्म तक रहते हैं, तीन साल, चार साल, छः साल, सात साल, वॉटेवर टेन्योर, और फिर वो ब्रेक होता है। तो पहला सवाल तो यही कि क्या प्रेम सिर्फ एक ही बार हो सकता है या एक ही से हो सकता है? और दूस चलो पहले इसका जवाब दीजिए।
देखिए, <clears throat> जब प्रेम तो एक ही से हो सकता है, पर अगर वो जो था वो एक से ही नहीं है तो संदेह रखना चाहिए कि वो प्रेम था भी कि नहीं था,
हम्म। हम्म। राइट, वो बाकी चीज़ हो सकती है।
वो कुछ और हो सकता है।
हाँ।
सदा प्रेम पहला ही जो संबंध है वो प्रेम है, ये भी जरूरी नहीं है।
हम्म।
एक बार ही हो सकता है, ये बिल्कुल सच है, पर वो एक बार कब होगा ये विचार की बात है।
हम्म। जी। हाँ।
ये, ये समझना होगा कि जो अभी तक था वो प्रेम था भी कि नहीं, ये समझने की बात है।
जी। हाँ।
तो प्रेम तो एक से ही हो सकता है, क्योंकि वो, वो होता ही स्पिरिचुअल लेवल पर है, वो आत्मिक स्तर पर होता है, शरीर मन बुद्धि के स्तर पर कभी नहीं होता है, वो होता ही आत्मिक स्तर पर है।
जी। हाँ। राइट। ओके।
तो अगर मैं अगर प्रेम की उचित परिभाषा करूं, अब ये है कि आप उसको ऐसा समझते हो अकॉर्डिंग टू my experience प्रेम ये है, तो it can be your experience but may not be reality.
हम्म, हम्म। Exactly.
तो जिस शब्द को प्रेम कहा गया है उसके लिए कबीर लिखते हैं, ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होई।
हाँ।
जो, जो प्रेम को समझ ले वो पंडित हो जाता है।
जी।
तो इसमें भी ढाई आखर है और प्रेम कहा है, प्रेम में तो दो आखर हैं, ढाई आखर प्रेम के, तो ढाई आखर तो कृष्ण में है, क आधा श और ण,
हम्म। हम्म। हम्म।
कृष्ण।
<laughs> ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित हो।
हाँ।
खैर मैं बात उधर ले गया, मैं ये कहना चाह रहा हूँ जो प्रेम को समझ जाओ पंडित हो जाएगा।
हम्म।
तो प्रेम तो वही है जो इतनी डीप डाउन स्तर तक, डीप कनेक्शन तक स्थित कर देता है, सामने वाले को भगवान बना देता है। वो वो एक ही बार सकता है, सदा एक ही बार हो सकता
तो हर एक इंसान को ज़िंदगी में प्रेम होता है और हो भी सकता है, पर एक ही बार होता है।
है। कोई ज़रूरी नहीं कि होता ही होता है।
ओके, कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको कभी होता ही नहीं।
और वो दुनिया के सबसे दरिद्र व्यक्ति है, वो दुनिया का सबसे निर्धन व्यक्ति है।
ओके।
और एक चीज़ मैं बताऊं, जनरली हम लोग ऐसे एनालिसिस करते हैं कि मुझको प्रेम नहीं मिला, मुझ तक प्रेम नहीं आया, मुझको लोगों ने प्रेम नहीं किया।
जी। हाँ जी। हम्म हम्म।
जो इस स्तर पर है वो प्रेम को नहीं जान सका।
हम्म। लाइक वो जो बहुत
श्री राधा रानी और श्री कृष्ण दस साल तक एक वर्ष रहे, अगर हम हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लें, फिर वो प्रेम के सबसे बड़े सिंबल इस दुनिया में बन गए।
राइट। हाँ।
साथ रहना या नहीं रहना, प्रेम में लेने की तो बात ही नहीं होती,
यस, एग्जैक्टली what I
वो तो देने की बात होती है, वो तो बांटने की बात होती है, वो तो अपने आप को भी खत्म कर देने की बात होती है।
hmm.
खोजा सकल जहां पर, पर पाया तेरा पता नहीं, अब पता मिल गया तेरा तो मेरा पता नहीं,
हम्म। <laughs> हाँ।
फिर मेरा क्या पता। तो यही उसका सच में वास्तविक स्वरूप है।
ओके। हमने ये समझा कि प्रेम एक बार होता है, सबको नहीं होता, और जिनको होता है उनके लिए बहुत ब्यूटीफुल होता है, और उसमें आप ऑल इन हो जाते हो, लाइक सामने वाले को आप भगवान के लेवल तक पूजने लगते हो, आपको उस लाइक उस उस लेवल तक, हाँ, लाइक वो एक आइडलाइज कर लेते हो काइंड ऑफ।
पूजने नहीं लगते, उस तरीके तक कंसीडर करते हो। हाँ,
ओके, सो अब वो लोग जिनका ब्रेकअप होता है, जिन्होंने उस लेवल पे किसी को पूजा और वो सामने वाला बंदा हट जाता है या छोड़ देता है, तो बहुत सारे लोग हील होना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा यूथ ये पॉडकास्ट देख रहा है जो चाहेगा कि उनकी मदद होए, तो उनके लिए कैसे क्या करें वो?
जीवन एक पूरी अपॉर्चुनिटी है, और अगर सामने वाला व्यक्ति छोड़ गया हो, ब्रेकअप हो गया हो, तो अपने आप को फॉर्चुनेट समझिए कि बहुत जल्दी आपके प्राण छूट गए,
हम्म। ओके। <laughs> मुक्ति मिल गई।
<laughs> मुक्ति मिल गई।
जी।
जीवन बहुत आनंद से बना हुआ है।
राइट।
भगवान ने आप पर कृपा करी कि वो आपके केपेबल नहीं था, वो आपकी केपेबल नहीं था, वो आपकी ट्रूथफुलनेस को, आपके, आपका प्रेम जिस स्तर तक था उसको पचाना उस सामने वाले की ताकत नहीं थी, इसलिए वो छोड़कर चला गया।
हम्म। हम्म।
आप डिवाइन हो, आप बहुत ऊंचे हो, आगे बढ़ो, और भैया मैं क्योंकि एक अध्यात्म जगत का व्यक्ति हूँ तो पहले ही मानना चाहिए कि दुनिया में तो प्रेम ऐसे ही होता है, असली प्रेम तो केवल ठाकुर से ही हो सकता है, कोई माने या नहीं माने।
हम्म। राइट। जी।
तो इसलिए जब ये पता ही है कि ये ऐसे ही होता है तो उस तक आशा भी ऐसी ही रखनी चाहिए, ऐसी ही आशा रखनी चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
तो आप खुद अपने आप को हील कर सकोगे। थोड़ा भगवान की तरफ मुड़ो, थोड़ा स्पिरिचुअलिटी की तरफ मुड़ो, मेडिटेशन की तरफ मुड़ो, तो आपको हीलिंग अनुभव होगी और आप इस माध्यम से सेल्फ love कर सकते हो।
राइट। जी।
प्रेम ऐसी चीज़ है जो अंदर से, जैसे फाउंटेन, जैसे कोई पात्र भर जाए और छलकता है ना।
जी।
मैं तो एक बात बोलता हूँ, love is like a perfume.
Hmm, hmm.
You use perfume for someone specific, but anyone can smell the fragrance.
Hmm.
आपके दिल में अगर प्रेम है तो आपकी हैप्पीनेस, आपकी एक्सटेसी, आपका आनंद दुनिया का हर व्यक्ति अनुभव कर सकता है।
महसूस करेगा।
यही उसकी परिभाषा है। एक रिलेशनशिप इस स्टेज तक आया कि जो ब्रेकअप हो गया तो अच्छी बात है, हो सकता है कि आपके, आपके लिए यही अच्छा हो। भगवान कभी आपके सुख का विचार नहीं करते, हित का विचार करते।
हम्म।
सुख और हित में बहुत फर्क होता है। सुख कई बार हमारी एक्सपेक्टेशन के अनुसार होता है, पर हित जो है, जैसे कई बार कहते हैं बच्चे कोई सांप काट गया हो या कोई चोट लग गई हो तो हाथ काट दो जिससे प्राण बच जाए, तो ये हित है व्यक्ति का।
हम्म। हित।
तो इसी प्रकार से कोई ब्रेकअप करके चला गया हो तो दुनिया बहुत बड़ी है और आप किसी बेटर को डिजर्व करते हो।
राइट।
आप आगे बढ़ो और खूब खुश रह के आगे बढ़ो। आपकी हैप्पीनेस से ही सामने वाला अट्रैक्ट हो सकता है।
राइट।
आपके खुश रहने से, पॉजिटिव एटीट्यूड से ही आप लाइफ में आगे बढ़ सकते हो। You always have to tap on the happiness.
Ji.
Negativity तो चारों तरफ से अपने आप आएगी आएगी।
राइट। सुख वो है जो मैं चाहता हूँ और हित वो है जो भगवान मेरे लिए चाहते हैं, लाइक गॉड्स प्लान।
ऐसे ही समझिए, यही सही बात है।
हम्म।
सुख वो है जो कई बार मेरी हिसाब से, और सुख सबका इंडिविजुअल है।
हाँ, कुछ भी हो सकता है।
एक एप्पल आए, आपको लगेगा कि ये बहुत अच्छा है, मुझे लगेगा ये क्या ले आए, ऑरेंज आता तो कैसा अच्छा होता।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। राइट।
तो सुख ऑलवेज इंडिविजुअल होता है, हित वो यूनिवर्सल होता है।
हम्म। हम्म।
हित सबका छिपा होता है, परहित सबका हित जिसमें छिपा हो, दूसरे का जो भगवान का आपके लिए प्लान है, तो हो सकता है।
जी।
और हमें इसलिए हमारे यहाँ एक नयति नाम का शब्द है। देखो जीवन में दो प्रकार के अकाउंट हैं, ध्यान से सुनिएगा।
एक है हमारे अच्छे कर्मों का, बैड कर्मा, एक गुड कर्मा, दोनों का अकाउंट है।
हम्म। राइट।
तो लाइफ में जब कभी सैडनेस आती है तो ऐसे देखा जाए तो सैडनेस आई है, सॉरोज आए हैं, पेन आया है, पर जो हमारा बैड कर्मा का अकाउंट है उसमें से कुछ स्पेंड हुआ है, मतलब जो आपका लोन खड़ा था वो क्लियर हुआ है।
हम्म। जी। हम्म ओके।
तो दूसरे परसेप्शन से देखो तो you are in the profit, debt clear किया है।
हाँ, डेट क्लियर किया।
और जो आपके साथ बहुत अच्छा हुआ है तो वो आपके गुड कर्मा के अकाउंट से स्पेंड हुआ है।
हाँ।
तो टेक्निकली तो आपके साथ लग तो ये रहा है कि अच्छा हुआ है, पर देखा जाए तो आपकी सेविंग्स स्पेंड हो गई है।
हाँ। <laughs> जी। हम्म।
अब ये पेन भी हो सकता है। तो हर चीज़ को देखने के दो दो परसेप्शन है।
राइट।
अच्छी बात है, कोई चला गया तो कोई हमारा कर्म था वो क्लियर हो गया, आप आगे बढ़िए।
हम्म। हम्म।
लाइफ डजेंट एंड, लाइफ बहुत प्रीशियस चीज़ है, इसको बहुत आगे बढ़ाइए।
जी।
सबसे पहले अपने आप से प्रेम करिए, आप आगे बढ़ेंगे और पूरी दुनिया उस प्रेम का अनुभव कर सकती है।
परफेक्ट। Karmik Kritya हिंदी Podcast, ये एक ऐसा इनिशिएटिव है AdornTalks के द्वारा। जब AdornTalks ने इतने सारे ऑकल्ट साइंस के पॉडकास्ट करे तो AdornTalks को और मेरे को और मेरी पूरी टीम को लगा कि इससे भी ज़्यादा डेप्थ में जाया जा सकता है। ऑडियंस बहुत ज़्यादा मैच्योर हो गई है, बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है। आपको बहुत सारे चैनल पे भूत प्रेत पिशाच, ऑकल्ट साइंस, न्यूमरोलॉजी, वास्तु, ये सब दिख रहा होगा, पर इसके पार क्या है? क्या ऑकल्ट साइंस, क्या हमारी हिडन साइंस सिर्फ इतनी है? तो इसका जवाब है नहीं। हमने इतने टाइम से लगातार इतने महीनों से आपके लिए हर दिन रात एक करके इतने सारे ऑकल्ट साइंस के एपिसोड बनाए AdornTalks पे, और उन एपिसोड में बनाते बनाते आपको पहुंचा एक घंटे दो घंटे का एपिसोड, पर उसके आसपास बहुत सारे घंटों की बातें करी होंगी, बहुत सारी ऐसी बातें जो कभी कैमरा पे आई नहीं। So this is our time now. AdornTalks Hindi podcast अब लेके आया है Karmik Kritya Hindi podcast. Karmik Kritya Hindi podcast एक ऑर्डिनरी पॉडकास्ट नहीं है, कुछ भी सेम फॉर्मेट नहीं है। आपको सारे पॉडकास्ट इमेजिन करोगे तो आपको समझ आएगा कि यार एक होस्ट होता है और बहुत सारे गेस्ट होते हैं। You are changing everything. बहुत सारे गेस्ट होंगे और बहुत सारे होस्ट होंगे। आपको मल्टीपल होस्ट दिखेंगे because इसके पीछे एक लॉजिक है। लॉजिक ये है कि जब मैं होस्ट करता हूं तो मैं अपने माइंडसेट के साथ होस्ट करता हूं, जब कोई और बंदा होस्ट करता है तो वो अपने माइंडसेट के साथ होस्ट करता है, जब तीन लोग होस्ट करते हैं साथ में, चार लोग होस्ट करते हैं तो वो तीन चार लोग कलेक्टिव माइंडसेट के साथ होस्ट करते हैं। पर जब बहुत सारे लोग होस्ट करेंगे बहुत सारे गेस्ट को, तो बहुत सारे आइडियाज, बहुत सारी डेप्थ वाली नॉलेज और बहुत सारा एक ऐसा ज्ञान, एक ऐसी हिडन साइंस जो आनी चाहिए बाहर, जो इस कलयुग में बहुत ज़्यादा साथ देगी, जो आपको आगे लेके जाएगी और जो हमारे सनातन धर्म के लिए भी बहुत ज़रूरी है, वो सब बाहर आएगा। सो Karmik Kritya हिंदी Podcast एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जिसको हम लोग चाहेंगे आप सपोर्ट करें, एंजॉय करें, सीखें और कार्मिक रहें, क्योंकि कृष्ण जी कहते हैं कर्म प्रधान है। भाई क्या कर रहे हो यार तुम लोग यार, देखो अभी बस एक दिल दुखाने वाली चीज़ दिखाता हूँ।
यहाँ पे लिखा आ रहा है नॉट सब्सक्राइब, मतलब आप हमारा कंटेंट देख रहे हो पर आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, और ये रेशियो है 78%। अगर आप सब्सक्राइब कर लो, ज़्यादा नहीं मांग रहा, शेयर भी कर दो, बट सब्सक्राइब तो बहुत ज़रूरी है। यार आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, because this is very important. क्योंकि ये, ये जो मेरे हाथ में है, let's, let's, let's do manifestation, ये आपने हमें दिलाया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। बट I want कि मैनिफेस्टेशन करते हैं, इस हाथ में अब एक गोल्ड प्ले बटन लाते हैं। आपकी तरफ से हमारे को एक एफर्ट चाहिए कि आप सब्सक्राइब बटन दबाएं। I know, sorry बीच में फिर से आने के लिए, बट ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए बार बार बोलना पड़ता है। और हमने एक चीज़ देखी है कि जब जब हमने बोला है आपने सुना है, तो उसके लिए दिल से शुक्रिया। एंजॉय AdornTalks. थोड़ा सा इस पॉडकास्ट को मैं थोड़ा सा मेरे को डर भी लग रहा है कि मैं आपसे कैसे पूछ सकता हूँ ऐसे सवाल, बट इजाज़त दीजिए कि मैं कुछ भी पूछ सकूँ, बिकॉज आई फील कि आपके पास सूझबूझ वो उस लेवल की है जहाँ तक हम पहुँच नहीं पाते या पहुँचना चाहते हैं।
ओके, ठीक है, मैं आपके प्रश्न आप सब मुझसे पूछ सकते हो।
सो, इसलिए मेरे को वो
मैं अगर मुझे उत्तर पता होगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा, नहीं होगा तो मैं सॉरी बोलूँगा।
<laughs> हाँ जी, बट मेरे को घबराहट हो रही थी तो इसलिए मैंने पूछा।
नहीं, पूछो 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 सब, everything, anything.
so Okay, I want कि हम थोड़ा सा कॉन्वर्सेशनल लेके जाएं इसको। uh, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल भी हो जाता है। जो बहुत ज़्यादा ऐसे भी होते हैं लोग जो जिनको बहुत सारे लोगों से प्रेम हो जाता है अब, और बहुत ज़्यादा ऐसा भी होता है कि वो गिविंग ज़्यादा होता है, टेकिंग ज़्यादा नहीं होता। तो वो क्या चीज़ होती है और वो क्या एक, वो क्या माइंडसेट है, वो क्या एक पर्सनालिटी है?
वो प्रेम नहीं है, वो अट्रैक्शन ही है, वो प्रेम नहीं है।
ओके जी,
वो ऐसा देखो, मन के साथ तो ये सदा ही होता है।
हाँ,
ऐसा समझो ना कि उस, उसके मन पर उसकी बुद्धि की लगाम नहीं है,
लाइक वो मन के बहकावे में मत आ।
वो मन के बहकावे में और उसका जो विवेक, उसका विजडम, उसका इंटेलेक्ट उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा।
हम्म
बहुत सारे लोगों से प्रेम तो कभी हो ही नहीं सकता।
जी,
बहुत सारे लोगों से अट्रैक्शन हो सकता है, रिलेशन हो सकता है, संबंध हो सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी ठीक है, बहुत सारे लोगों की फैमिली में और सब में हो सकती है।
रिस्पॉन्सिबिलिटीज।
प्रेम जो है वो तो हवा की तरह होता है।
हम्म
हवा कई बार पंखे से आ रही होती है, एसी से आ रही होती है, गर्म आ रही होती है, ठंडी आ रही होती है।
जी।
उसमें उस प्रेम जब रिलेशनशिप में आता है तो उसकी प्रोसेस अलग होती है।
जी।
जैसे देखो, मगर मेरा मेरी बहन से प्रेम है तो मेरा जो उसमें एटीट्यूड होगा वो अलग होगा, पर है प्रेम।
हम्म हम्म जी।
मेरा अगर मेरे बच्चे से प्रेम है तो वो भी प्रेम है ही है, पर मेरा मेरे बच्चे के साथ एटीट्यूड अलग होगा।
हम्म
तो रिलेशनशिप में प्रेम के एटीट्यूड का डिफरेंस होता है, पर प्रेम तो एक, एक ही होता है ना।
जी।
प्रेम तो प्रेम कोई एक चीज ये समझना, वो एक आपके अंदर का इमोशन है, वो सामने वाले व्यक्ति से उसका कोई मतलब नहीं है।
भाव है। हाँ। सो मतलब बेसिकली जितने भी लोग देख रहे हैं उन सब के लिए अंदर एक भाव है जो प्रेम है। अब वो बहुत प्योर है।
यस,
अब डजेंट मैटर कि वो आपके फ्रेंड्स हैं, वो आपके रिलेशन पार्टनर हैं, वह या
वो सब हो सकते हैं। आप मुझसे पूछो, मैं पूरी दुनिया को प्रेम कर सकता हूं,
लाइक जस्ट लाइक कृष्ण जी।
नहीं, कृष्ण जी तो मैं तो उनका नौकर चाकर हूँ, उनका बिल्कुल दासों का भी दासों का दास हूँ, पर ऐसे स्पिरिचुअलिटी में रहने वाले व्यक्ति के लिए कभी बहुत सारी चीज़ होती ही नहीं है, सब एक ही है।
जी। हम्म।
वो सबको एक ही आत्मा की तरह स्वीकार करता है, इसलिए पूरी दुनिया को प्रेम कर सकता है। आज की प्रॉब्लम क्या हो गई है, Due to western culture या जो भी हमारी थोड़ा माइंडसेट चेंज हुआ है, प्रेम को केवल हम एक फिजिकल रिलेशन तक समझ लेते हैं।
right. हाँ। राइट।
तब ये चीज़ों को कंट्रोवर्सी समझ में आती है कि ये इतने दुनिया को कैसे प्रेम हो सकता है, ये हो सकता है।
हम्म। हाँ।
प्रेम एक आपके अंदर का इमोशन है,
हाँ।
ये आपके अंदर का इमोशन है जो कि अंदर से आप हैप्पीनेस, एक्सटेसी, ब्लिसफुलनेस की तरह वो आपके अंदर एक्सप्लोड होता है और फिर वो चारों तरफ फैल जाता है।
जी। हम्म।
स्पिरिचुअल लेवल पर तो प्रेम का स्वरूप बिल्कुल इसी प्रकार का है।
वाह, ओके। तो स्पिरिचुअलिटी को ही समझते हुए I want to know कि हम जब देखते हैं राम जी और सीता जी को तो वो बहुत प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ प्रेम दिखता है। हम जब देखते हैं कृष्ण जी और राधा जी को, वो भी बहुत प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ प्रेम दिखता है। बट कैसे हम उनको आइडलाइज करके, क्योंकि मैंने देखा बहुत ज़्यादा लोग इस चीज़ को गलत भी ले जाते हैं कि हम राधा जी जब मतलब एक टर्म दे देते हैं कि हम ये एक घुमाने वाला है, ये एक ऐसा है, और वो बहुत मिसलीडिंग है। तो I want कि जितने भी लोग देखते हैं उनको क्लैरिटी और मिले और रियलिटी के साथ क्लैरिटी मिले, तो उस पर आप बताइए।
देखिए, ये सब जो आपने बताया ये तो प्रेम के सबसे ऊंची आइडल हैं।
जी।
दुनिया में जितने भी प्रेम करने वाले लोग हुए हैं वो समाज की कभी भी समझ में नहीं आए हैं, इसलिए अगर उनको मिसअंडरस्टूड किया जाए तो ये बट ऑब्वियस और वेरी यूजुअल बात है।
हाँ। जी। हम्म।
मैंने जो दोनों चीज़ों में समझा है, चाहे वो सीताराम जी हों, चाहे शिव पार्वती हों, चाहे राधा कृष्ण हों, प्रेम में मैं जो भी बोल भी चुका हूँ, प्रेम में समझ ज़्यादा आ जाती है, समझाया ज़्यादा नहीं जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
आप अपने आप दूसरे के स्वभाव को समझने लगते हैं, आप अपने आप दूसरे के विचार को समझने लगते हैं, अपने आप दूसरे की स्थिति आपके हृदय में अपने आप स्पष्ट होने लग जाती।
हम्म।
ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की, एक्सक्यूजेस की, सॉरी की, thank you की, इन सब चीज़ों की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हम्म।
अपने आप व्यक्ति उसकी स्थिति को समझने लग जाता है।
हम्म।
न श्री कृष्ण को राधा रानी को कुछ समझाना पड़ता है, न राधा रानी को श्री कृष्ण को कुछ समझाना पड़ता है। वो शुद्धतम प्रेम का स्वरूप है।
हम्म।
देखा जाए तो श्री राधा सदा कृष्ण के साथ ही हैं, कृष्ण सदा राधा रानी के साथ ही हैं, राधा बिना कृष्ण आधा, बिल्कुल ये बात भी सही है।
जी।
दोनों की लाइफ बहुत सारी सोशल, पर्सनल, फैमिली, इन सब की बहुत बड़ी स्ट्रगल से निकली, सभी की स्ट्रगल से निकली।
हाँ।
और दुनिया में प्रेम करते समय कोई ना कोई स्ट्रगल आकर ज़रूर ज़रूर खड़ी होती होती, पर हम उसमें पेशेंस रखें, समझें और धीरे धीरे उसको जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्योर रख सकें, जैसे इन दोनों ने रखा है, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं वो अपने एक चरम तक पहुंच जाता है।
हाँ। जी। जी। लवली। ओके। बहुत सारे लोगों को और हीलिंग की ज़रूरत है। जो लोग फंस जाते हैं इस चक्रव्यूह में, या फिर जो लोग बेवकूफ़ बन रहे होते हैं, जैसे कि उनको ये नहीं समझ आता कि सामने वाला बंदा बहुत ज़्यादा एक्सप्रेस कर रहा है, तो उसको फिल्टर आउट करने का कोई वे होता है कि क्या वो बंदा अगर बोल रहा है सामने से I love you या एक्सप्रेस कर रहा है कि वो सच में चाहता है, तो बहुत सारे लोग ना किसी इमोशनल ट्रॉमा से या ब्रेकअप से होने के बाद किसी आगे नए इंसान के साथ कनेक्ट नहीं कर पाते, which is of course their personal choice, but वो करना भी चाहते हैं पर एक डर आ जाता है, लाइक वो ब्लॉकेज लगा देते हैं अपने इमोशंस पे, तो वो कैसे उस चीज़ को समझें या प्रोसेस करें या क्लैरिटी लें?
देखिए, जब आदमी पहली बार मिलता है तो सदा अपना बेस्ट ही देता है, तो आप थोड़ा टाइम दीजिए, don't be in hurry.
हाँ। जी।
और हमने कोई गैप फिल नहीं करना है।
हम्म।
मेकिंग अ रिलेशनशिप और being into a love relation doesn't mean that you are filling a gap.
Right.
Generally कुछ एम्प्टीनेस है और ऐसा लगता है किसी ने आके उसको भर दिया और he is a great man और ग्रेट वुमन फॉर अस।
हाँ। जी।
ऐसा है ही नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी आपके सामने एक्सप्रेस करे, चाहे बहुत बैड एक्सपीरियंस के बाद आप हो, चाहे बिल्कुल फर्स्ट न्यू एक्सपीरियंस हो, पर आपको सदा उसमें पेशेंस, धैर्य और समय रखना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और अगर आप उसमें पूरा समय देंगे तो थोड़ी देर में अपने आप पता चल जाएगा कि सामने वाला व्यक्ति केवल एक अट्रैक्शन में कह रहा था कि ही रियली केयर्स अबाउट you, क्योंकि हर चीज़ की एक वैलिडिटी होती है।
जी। हाँ, टेन्योर आ गया।
अट्रैक्शन की एक वैलिडिटी है, थोड़े दिन तक होता है, जैसे मैं अभी बोला, पर आपने पेशेंस रखा है तो सामने वाला व्यक्ति या तो इरिटेटेड हो जाएगा और वो आप भी समझ में आ जाएगा कि ये तो बस केवल एक मेरी सिचुएशन से मेरे प्रति पिटी हो रहा था।
हाँ। हाँ। जी। हम्म।
कई बार कोई हमारे लिए पिटी हो, हमें नेगेटिव देख के तो भी कह देता, पर हमें जब हम ऐसी चीज़ों में थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, क्योंकि आप कहते ना कि दूध का जला छाछ भी फूक कर पीता है, तो ये बिल्कुल ठीक बात है।
राइट। हम्म। जी। हम्म।
हमें बहुत धैर्य रखना चाहिए, बहुत पेशेंस रखना चाहिए। धीरे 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 उसके बाद समय जैसे जैसे अच्छी अच्छी मेमोरीज क्रिएट होती जाती है, वो एक बैड मेमोरी के लिए गुड मेमोरी ही सबसे अच्छी हीलिंग है।
जी। परफेक्ट, ओके। बहुत से ये सारे कमेंट्स जो मैं पढ़ता हूँ, जो कम्युनिटी में लिखते हैं, मैं वही लेके आना चाह रहा हूँ कि I feel कि इतने सारे लोग हैं उनको हीलिंग मिलती है इन पॉडकास्ट के थ्रू, और जब हम, जब मेरे को मौका मिलता है कि आप जैसे लोगों से हम मिल पा रहे हैं और फिर ये टॉपिक जो ऑडियंस तक पहुंचना चाहिए वो, क्योंकि मिसलीडिंग भी बहुत हो रहा है सोशल मीडिया पे, बहुत ज़्यादा एक एजेंडा भी चलाया जाता है सो that बहुत सारी चीज़ें बेची जा सकें।
बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल।
तो इसलिए मेरे को होता है कि जब कोई सामने वाला व्यक्ति इतना काबिल मिले तो मैं जितना निकाल सकूँ, जितना ऑडियंस तक पहुँचा सकूँ, मेरा वो काम है, मेरा वो कर्म योग मेरा यही है।
नहीं, ट्रू ट्रू, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
सो, इसलिए I want to know, जैसे बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल है कि प्रेम में एज ग्रुप भी होता है कि क्या मैं अगर लड़का हूँ तो मेरे को अपने से छोटी लड़की से ही प्रेम होगा या होना चाहिए, प्रिंसिपल्स हैं कि ये भी चीज़ होती है या फिर एज, एज डजेंट मैटर?
नहीं देखो, ये रिलेशनशिप का संबंध है।
जी।
मैंने आपको बोला प्रेम सदा कोई ना कोई रिलेशनशिप में आता है।
राइट।
तो अब अगर कोई रिलेशनशिप की तरह हम आगे बढ़ रहे हैं तो रिलेशनशिप के के पीछे बहुत बड़ा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है।
जी। हाँ।
उन सब चीज़ों में एज है, मैच्योरिटी है, लुक्स हैं, ये सब मैटर है।
हम्म, लीगल एज भी है। हाँ।
और लीगल एज भी डेफिनेटली, वो तो कॉन्स्टिट्यूशन ने डिसाइड की है एज, तो it's a part of relationship.
एग्जैक्टली। Hmm.
But जो प्रेम है वो ये वो तो बंदा खुदा से प्रेम कर लेता है, वो तो मीरा ने श्री कृष्ण से प्रेम कर लिया, वो तो हमने जिसको किसी को कभी भी नहीं देखा हो, एज की बात तो दूर रही, हम उसके बारे में सुन सुनकर हमें उसके प्रति प्रेम हो जाता है।
हाँ। जी। हम्म। जी।
ये सब चीज़ें, क्योंकि हम आप प्रेम की बात कर रहे हैं, मैं बार बार आपसे बात कहूँगा कि सबसे पहले हमें यही समझना होगा कि प्रेम है क्या।
राइट। हम्म। हाँ।
जब हम प्रेम को समझ लेते हैं तब ये एज या कलर या कास्ट ये सब प्रेम पे निर्भर नहीं करता, बट यस relationships के लिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, legal age, family, social responsibility.
जी। हम्म। जी।
तो अब ये हमारे हाथ में है। देखो मन तो स्टिकी है, अगर वो प्रेम मन से हो रहा है तो मन तो कहीं भी अट्रैक्ट हो जाएगा, जहां हमारा पहली पहली बार हमारे हार्मोन्स चेंज होते हैं, हमारा मन अट्रैक्ट होता है।
हम्म। जी।
तो हमें अपने इंटेलेक्ट को स्ट्रांग रखे, क्योंकि हमें एक सोसाइटी में रहना है, हमें फैमिली में रहना है, तो ये हमारे हाथ में है कि हम अपनी जीवन को कितना सरल से सरल कर सकते हैं।
हम्म हम्म। राइट।
इसलिए अपने हमारे यहाँ का धार्मिक सिद्धांत है जितेंद्रिय होना, अपने सेंसेस के ऊपर कंट्रोल रखकर और अपने मन को साफ करके, अपने थॉट्स को क्लैरिटी देते हुए हम कहीं भी बहुत अच्छे से आगे चलें, रिलेशनशिप को अच्छा समय दें, बहुत सोच समझें, परखें और फिर उसको किसी किसी न किसी अच्छे उस इमोशन को किसी अच्छे रिलेशन में हम कन्वर्ट करें और सदा वो आगे चलता रहे।
हम्म। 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 कन्वर्ट कर। जी।
परफेक्ट। हमारे सनातन धर्म में क्या कहा जाता है जब दो व्यक्ति आपस के जेंडर में ही प्रेम कर बैठते हैं? क्या वो सही है, क्या वो गलत है, क्या उस पे थॉट्स हैं आपके? और
देखो, मैं इसमें धर्म को अभी नहीं खींचना चाहूँगा, इसमें मत मतांतर हैं।
जी। परफेक्ट।
हमारे यहाँ फिर से मैं बात कहूँगा, प्रेम का किसी भी चीज़ से मतलब नहीं है, कुछ से प्रेम, पर जो ये है दो जनों के बीच में, उन्हें ये देखना चाहिए कि ये एक्चुअल में प्रेम है।
लाइक कोई कास्ट नहीं, कोई कलर नहीं, कोई रिलीजन नहीं, कोई कुछ नहीं। हम्म। हम्म। जी।
ये समझना चाहिए कि ये मात्र बस अट्रैक्शन है, एक फिजिकल लेवल का अट्रैक्शन है, एक प्रकार से एक एक जो ग्रोथ ऑफ माइंड होता है।
जो भाव है। हाँ। राइट। जी।
देखो, आप किसी बच्चे को देखो
हम्म।
तो शुरू शुरू में स्कूल में सबसे छोटा बच्चा केवल अपने से प्यार करता है।
हम्म।
फिर एक एज ग्रुप आता है, आप देखना स्कूल में लड़के लड़के एक साथ बैठते हैं, लड़की लड़की एक साथ बैठते हैं, बिल्कुल आपस में बड़े रिजर्व हो जाते हैं।
हाँ। हाँ।
फिर एक टाइम आता है जबकि हम किसी दो ऑपोजिट को आपस में अट्रैक्ट होते हैं।
Right।
It's a phase of attraction only, I will not still say it is love, but it's a process of attraction.
हाँ। ji.
तो कई बार जो सेकंड फेस होता है वो इतना हमारे आप हमको ओवरकम कर लेता है कि हमारा वो अट्रैक्शन उस मैच्योरिटी तक नहीं पहुंच पाता और हम सेम ही एक जेंडर से अट्रैक्ट होना शुरू कर देते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म एग्जैक्टली। हम्म क्योंकि I guess awareness भी नहीं होती।
अवेयरनेस भी नहीं होती, मेंटल स्टेट लेवल से ग्रो करता है ना।
जी।
पहले आदमी अपने आप को जानता है, फिर सेम सेम जेंडर के बच्चों के साथ बैठता है, फिर ऑपोजिट जेंडर के बच्चों से अट्रैक्ट होता है।
हाँ।
तो एक मेंटल ग्रोथ होती है और हर मेंटल ग्रोथ अलग अलग प्रोसेसेस से आगे बढ़ती है।
राइट। हम्म।
तो एक मेंटल ग्रोथ में एक स्टेट ये भी होती है जहां कहीं ना कहीं व्यक्ति उसी तरफ स्टक हो जाता है।
जी। Right. This is so beautifully said कि वही वाला फेस को थोड़ा सा इसको और ब्रेक डाउन करता हूँ अपने उसमें, आप बताना कि सही है गलत है। जब लड़कियाँ एक रोल नंबर वाइज अलग बिठा दी जाती है और लड़के अलग बिठा दिए जाते हैं, तो उस टाइम पे एक वो एज वहाँ होती है जहाँ पे हमारे को सेमी फ्रीडम भी मिल रही होती है, लाइक पूरी कंप्लीट फ्रीडम नहीं बट सेमी फ्रीडम मिल रही है कि हम ट्यूशन जा रहे हैं तो घर से थोड़ा दूर जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं तो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन हो रहे हैं, और उसी में हम क्यूरियस भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और जब हमारी क्यूरियोसिटी सबसे हाई पॉइंट पे आती है, हमारे को उसी टाइम पे अलग किया जाता है। और जब वो अलग वाला फैक्टर आता है तो एक एंटी टीनेजर की लाइफ में एक एंटी वाला भी रहता है कि नहीं क्यों मेरे से छुपाए क्यों जा रहा है, तो वो उसी की खोज करता है। और वहाँ पे वो मिसअंडरस्टूड भी होता है कि शायद यही तो प्यार नहीं है और यही तो नहीं है कि कि पहले उससे दूर किया तो उसको ये लगा कि यार दूर क्यों किया, मेरे को और जानना है, मेरे को और जानना है। और वो जानने के चक्कर में वो उसमें इतना उलझ जाता है कि वो फिर किसी दोनों साइड से लड़का भी और लड़की भी, जब वो दोनों ही ये प्रोसेस में होते हैं तो उनको लगता है कि शायद हम प्यार में आ गए हैं, और फिर वो जाके कॉलेज में और आगे जाके वो टूटता है। अब मल्टीपल रीजन से कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ गई, सोसाइटी आ गई, कुछ भी आ गया, बट फिर यहाँ से वो एक हार्ट ब्रेक की स्टोरी स्टार्ट होती है और सारी चीज़ें।
और पूरी लाइफ को ट्रबल कर देती है। तो अब मैं ये कहता हूँ कि प्यार तो अच्छी बात है, अट्रैक्शन भी अच्छी बात है, पर आप सबसे पहले एक अच्छा फ्रेंडशिप रिलेशन बनाइए और समय दीजिए।
हाँ। हम्म। राइट, और उसको टाइम दीजिए।
जो बार बार मैं पेशेंस, धैर्य, टाइम देने की बात कर रहा हूँ, you have to always make good friends.
हाँ, हाँ। Hmm.
If you have good friends, उससे ऊंचा कोई दुनिया में संबंध नहीं होता।
एग्जैक्टली।
फिर प्रेम तो धीरे धीरे अपने आप उसके साथ ढलता चला जाएगा और प्रेम हो गया।
जी।
अब फिर से मैं बार बार कह रहा हूँ, साथ में रहने का ही मतलब प्रेम नहीं। हम जनरली क्या करते हैं, अट्रैक्ट हुए, फिर love हुआ, फिर शादी कर ली, बात खत्म हो गई और ये आगे बढ़ गई बात।
हम्म। जी। राइट। हाँ।
प्रेम की ये प्रोसेस नहीं है, ये तो एक सोशल प्रोसेस है।
एग्जैक्टली। और ये जैसे कि अभी मैं आपके साथ हूँ, मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, I don't want कि आप ये कॉन्वर्सेशन ख़त्म हो, I want कि जितनी लंबी जा सकती है जाए, क्योंकि इधर अभी मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, जानने को मिल रहा है। तो I am at very high emotions जहाँ पे मैं बहुत कुछ कंज्यूम कर पा रहा हूँ। तो अब शायद अगर कोई लड़की होती तो मैं इसको कंफ्यूज कर देता कि यार क्या मेरे को प्रेम तो नहीं हो गया, तो ये भी बहुत होता है। तो एक प्रोसेस जो आप बता रहे थे, बस मैं इसको ब्रेक डाउन और ईज कर रहा था कि आपने सही कहा कि समय देना चाहिए इसको। राइट।
पूरा समय देना चाहिए। और कोई बहुत अच्छे से आपसे बात कर रहा है तो वो एक गुड पर्सन है, ज़रूरी नहीं है कि वो आपसे प्रेम कर बैठा है।
हम्म। हाँ। हाँ, हाँ, यस।
तो क्या है कि इसलिए तो कहा कि ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होई।
जी।
बहुत भाई दिमाग लगता है प्रेम के वास्तविक चीज़ को समझने के लिए।
हम्म। जी।
और ठीक है, कोई गुड आपसे बातचीत करा और आपके मन में कोई इमोशन है भी, तो आप उसको जेंटली एक्सप्रेस भी करना चाहिए, जिससे आपका भी थॉट क्लियर हो जाए और सामने वाला व्यक्ति भी वही फील कर रहा है तो वो ज़रूर एक्सप्रेस करेगा और फिर आप दोनों एक गुड रिलेशनशिप में आगे बढ़ सकते हैं।
जी। Right। हम्म।
और सामने वाले व्यक्ति को अगर वो फीलिंग नहीं है तो हमें उस फीलिंग की भी उतनी ही रिस्पेक्ट करनी चाहिए।
जी। जी, मैं इसी पे आने वाला था।
हाँ, कि जहाँ ना की रिस्पेक्ट की, हाँ की जितनी रिस्पेक्ट की गई है, ना की भी उतनी रिस्पेक्ट करनी चाहिए।
ओके। <clears throat>
तो you are also a good human.
हम्म।
और I would tell you one more thing कि अगर आप ऐसा व्यवहार करेंगे तो सामने वाले व्यक्ति के मन में आपके प्रति रिस्पेक्ट आएगी, रिस्पेक्ट आएगी।
जी, एब्सोल्युटली। हम्म।
दुनिया में कहीं भी प्यार कब तक टिक पाता है?
हम्म।
जब तक रिस्पेक्ट रहती है।
एब्सोल्युटली, 100%।
कितना भी प्यार और रिस्पेक्ट नहीं है तो बचेगा।
चाहे दो फ्रेंड भी कैसे भी हो।
हम्म।
तो अगर आप सामने वाले आदमी को अट्रैक्ट हो, वन थिंग, अंडरस्टैंडिंग हो, वन थिंग, आप सामने वाले आदमी को रिस्पेक्ट कर सकते हो। इसलिए मैंने कहा कि प्यार भगवान से होता है। भगवान मेरे कहने का मतलब रिस्पेक्ट ही है, नॉट पूजा।
हम्म। जी।
प्यार में रिस्पेक्ट सबसे मेन चीज है, दुनिया के किसी रिलेशन में भी।
जी।
जानवर को भी रिस्पेक्ट दोगे तो वो आपके सामने खड़ा रहेगा।
हंड्रेड परसेंट।
आपके घर के पेट को ही अगर आपने दो बार उल्टा बोला तो वही घुर्रा के काटने, और अगर वो आपको रिस्पेक्ट देगा तभी आपको उसके साथ अच्छा लग रहा है।
हम्म।
अगर वो आपको रिस्पेक्ट देना बंद कर दे तो आप पेट को ही कब का निकाल दोगे अपने घर से, यार ये तो परवाह ही नहीं करता।
So true.
तो आप सबसे पहले ये एनालिसिस करो, जब दो लोग पास में टाइम दे रहे हैं तो have we created some kind of respect for someone, तो वो फिर एक जेन्युइनिटी है रिलेशनशिप में जो कि वो लॉन्ग लास्टिंग कर सकती है।
जी। हम्म। नाइस, ऑसम। बहुत सारे सवाल हैं, बट I want कि इसको ज़्यादा नहीं खींचना था, क्योंकि मैं चाहता था इस टॉपिक पे जितने ऑडियंस के सवाल आ रहे थे, कन्फ्यूजन थी, हीलिंग चाहिए थी, अ, बहुत ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए थी। I guess कि इसमें बहुत कुछ है, अगर क्योंकि आपने इतनी सारी चीज़ें बोली हैं, थोड़ी सी मैंने ब्रेक डाउन करके ईज करी थोड़ी सी, और बहुत सारी ऐसी हैं जो आप इस पॉडकास्ट को दो बार तीन बार सुनोगे तभी समझ आएगी, क्योंकि मैं भी वो प्रोसेस ही कर रहा था।
जी। ठीक है,
सो I want कि ये एपिसोड यहीं पे हम रोकें, और इसमें अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ मिस किया तो आप कमेंट्स करें, तो उसके बाद हम देख सकते हैं कि अगर कुछ नया होगा, क्योंकि इस, इस तक यहाँ तक जितने कमेंट्स आए थे मैंने सब पूछ लिया है और आपने उससे बहुत ज़्यादा समझा दिया है।
ठीक है।
तो इसको प्रोसेस करें इस पॉडकास्ट को, जितने भी लोगों के अभी हार्ट ब्रेक्स है, जितने भी लोगों का टफ टाइम चल रहा है, बस उनके लिए आप कुछ बोल दीजिए लास्ट, और बस।
मैं बस यही कहूँगा कि हम्म, आपका किसी भी प्रकार का आप गुड फेस ऑफ रिलेशनशिप में हैं तो मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आपका ये गुड फेस फॉरएवर लास्ट करे। इस पूरी दुनिया में हम लोग कुछ ही अच्छे relationships हैं जो कि पा सकते हैं और उसको भगवान की ब्लेसिंग मानकर हमें लेना चाहिए।
जी।
किसी भी कीमत पर, पर हमें अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को सेक्रीफाइस नहीं करना चाहिए।
हंड्रेड परसेंट।
और अगर वो आपके पास है तो आप अपने आप से प्यार कर सकोगे, और अपने आप से प्यार कर सकोगे तो दुनिया से कर सकोगे।
हम्म। हम्म।
कोई भी स्थिति को इस, इस स्टेज तक मत ले आइए कि आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट होना शुरू हो जाए।
हम्म।
और अगर कई बार ऐसी सिचुएशंस में हार्ट ब्रेक्स होते हैं, ब्रेकअप्स होते हैं, हमने हमारी सामने वाले के साथ कोई ना कोई एक्सपेक्टेशन है जिसके कारण से आज हम एक सीवियर फेस ऑफ लाइफ में आ गए और बहुत ज़्यादा पेन है, तो वो हम लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं।
जी।
पर आप ये मत सोचिएगा, आप बहुत दुनिया के बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, सामने वाला व्यक्ति आपको डिज़र्व नहीं करता था और भगवान ने आपके ऊपर कृपा करी है कि एक अभी और डीप मेमोरीज और लंबी बातें हो जाती तो शायद हमें और ज़्यादा तकलीफ हो सकती थी, पर भगवान ने हमको किसी अच्छे समय पर उस स्थान से निकाल दिया।
जी। हम्म। जी।
जीवन बहुत लंबा है और आपका जीवन आपके पास ही है, इसलिए अब आप पॉजिटिव होकर के आगे बढ़िए, आगे चलिए, क्योंकि सामने वाले व्यक्ति ने जब आपको छोड़ दिया तो अगर उसको परवाह ही नहीं थी तो आपके दुखी होने से भी उसको कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है।
जी। हंड्रेड परसेंट
पर अगर आप उसके बाद भी पॉजिटिव रहेंगे तो शायद उसको रिग्रेट हो सकता है, वो सोच सकता है, वो ख्याल में आ सकता है कि ओहो ये क्या हुआ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था।
जी। <laughs> हाँ। हाँ, ये तो सोचा ही नहीं था। हाँ।
तो तब वो भी विचार करेगा।
हम्म।
इसलिए हम लाइफ में सदा चेंजेस होते रहते हैं, हम लोग आगे बढ़ते रहते हैं।
जी।
इसी प्रकार से ज़िंदगी को खुश मिजाज होकर के जीते चलिए।
राइट।
जैसे हम किसी भी सफ़र में आगे जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमें दिखती हैं।
हम्म।
कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि मेमोरी में एक लंबे समय तक रहती हैं।
जी।
बस इसी प्रकार से कुछ रिलेशनशिप ऐसे हैं जो आपके साथ फ्लो करते हैं, कुछ रिलेशनशिप ऐसे हैं जो आपकी मेमोरी में ऑलवेज बने रहते हैं, पर वो भी आपको कुछ न कुछ सिखा के ही जाते हैं।
हम्म। जी। राइट।
और अगर दिल टूट भी जाए तो ये तो सिखा ही जाते हैं कि भैया अच्छे आदमी से ही संबंध बनाना चाहिए।
हम्म। जी।
इस शिक्षा को लेकर हम सदा स्थिति में खुश रहने का प्रयास करें। कहीं ना कहीं जीवन में आप अच्छे हो और हर स्थिति में आप अच्छे बनने की कोशिश करोगे तो कभी ना कभी एक ऐसा मोड़ आएगा ही कि कोई ना कोई अच्छा आदमी आपसे टकरा जाएगा और आप आगे तक ले जाएगा।
हम्म। टकराएगा। ऑल्सो जी also I have one thought, आप मेरे को इसको बताना कि ये इसको और रिफाइंड करने की ज़रूरत है या ये गलत थॉट है, एकदम इसको मैं हटा ही दूँ। I feel कि जब आपको कोई छोड़ के जाता है तो ये उसने आपको छोड़ा, उससे ज़्यादा सोचने वाली और समझने वाली चीज़ है कि आपसे क्यों छूटा। क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि जब सामने वाला छोड़ रहा है तो आप में कुछ नेगेटिव था। मैं ये नहीं कह रहा कि आप गलत इंसान हो, अच्छा इंसान हो, वो सब बात की डिबेट है, बट वो एक मोमेंट है, वो एक थॉट देने का मोमेंट है कि कोई भी जाता है, कोई भी जाता है लाइफ से, तो वहाँ पे आपको एक चीज़ समझ आती है कि जाने का कोई तो रीज़न होगा। और आप खुद ही एक नेगेटिव जोन में जा रहे होते हो, जब आप बहुत नेगेटिविटी अट्रैक्ट कर रहे होते हो तो कोई भी नहीं रहना चाहता। और जब आप एक खुद में पॉजिटिव हो, जब मेरे को ऐसा लगता है कि कोई किसी को तब छोड़ता है जब सामने वाला इंसान ने खुद से प्यार करना बंद कर दिया और लोगों ने सब कुछ अपना पार्टनर को दे दिया। एक वो रीज़न कि जब तुमने दिखाया कि अक्सर अगर मैं अपनी ही बात करूं कि मैं वरुण वाधवा हूँ और मैं बहुत अपने आप से प्यार करता हूँ, अपनी रिस्पेक्ट करता हूँ, तब तक पूरी दुनिया मेरे को छोड़ भी रही है या आ रही है, मेरे को उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। और सामने वालों को भी वही चीज़ अट्रैक्ट भी करेगी कि यार ये अपने में ही संपूर्ण है, अपने में ही खुद ही क्लियर है। और अब जब मेरे को खुद ही सेल्फ डाउट रहेगा, मेरे को क्लैरिटी नहीं होगी, तो मेरे साथ कोई टिकना भी क्यों चाहेगा।
बिल्कुल, हम अगर हम अच्छे हैं तो सदा हमको कोई ना कोई अच्छा ही मिलेगा, उसके लिए खुद ही अच्छा होना पड़ेगा।
हम्म।
और एक बड़ी बात यह कि आप अच्छे रहो, आप साथ रहो और दूसरे को उसका गैप भी देते रहो, स्पेस दो।
हाँ, स्पेस दो। राइट, एग्जैक्टली,
दो पटरी आपस में अपना स्पेस देती है, तभी उसके ऊपर ट्रेन चल सकती है।
परफेक्टली सेड, यस।
तो रिलेशनशिप तभी आगे बढ़ सकता है जब दोनों को अपना अपना स्पेस मिल जाए।
हम्म।
और एक और चीज़ बता दूं, दोनों की जो कमज़ोरी है, मेरी कमज़ोरी आपका कोई अच्छा क्वालिटी वो मेरी कमज़ोरी को सपोर्ट करता हो, और मेरी कोई अच्छी क्वालिटी आपकी कमज़ोरी को सपोर्ट करती हो।
हाँ। जी। हम्म। जी।
जैसे गुलाब और कांटे होते हैं, दोनों एक दूसरे से अपोजिट होती हैं, पर दोनों ने एक अच्छी पार्टनरशिप कर ली।
जी। हाँ जी। जी।
और गुलाब, कांटा बोला मैं गुलाब तेरी रक्षा करूंगा, और गुलाब बोला कांटा मैं तेरे को अपने दाम पर बिकवाऊंगा।
हाँ जी। हम्म।
पानी और दूध, इन दोनों ने एक पार्टनरशिप कर ली।
राइट।
पानी बोला कि आग में मैं पहले जलूंगा, और दूध बोला कि मैं तुझे ऐसा मिला लूंगा कि तू भी मेरे ही दाम पर बिकेगा।
हाँ। हाँ।
एक दूसरे की कमियां अगर किसी के आने से भरने लग जाएं और उसमें एक अच्छा स्पेस हो, अपनी इंडिविजुअलिटी भी हो, सेल्फ रिस्पेक्ट भी हो, आप बहुत पॉजिटिव हो, तो पॉजिटिव आदमी तो दुनिया को अट्रैक्ट करता है।
हम्म। जी। परफेक्ट, परफेक्टली सेड।
क्यों नहीं हम आगे जा सकते?
जी।
तो अपने आप को खूब खुश मिजाज रखिए।
जी।
हम रिलेशनशिप जो प्रेम वाला है उसमें डिपेंडेंसी नहीं होती, उसमें तो आदमी स्वतंत्र हो जाता है।
जी।
बस ये खूब अपने आप को आप अच्छा रखेंगे तो अपने आप सामने वाला व्यक्ति आपके साथ बहुत अच्छा ही रहेगा और अट्रैक्ट करेगा।
हम्म। जी।
ये तो बिल्कुल श्रेष्ठ ही बात।
परफेक्ट। लाइक मेरे को इसमें ऐड भी नहीं करना कुछ, क्योंकि बिल्कुल कंप्लीट है, संपूर्ण है। जस्ट एक और सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है, मेरे को पूछने का मन कर रहा था, अगर आपको लगेगा कि इसकी नई बात करनी चाहिए तो आप बता देना, हम यहीं पर रोक देंगे इस पॉडकास्ट को। आ, हमने एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड किया था जहाँ पे हम मैम के साथ भी थे, एंड मैंने फील किया कि वो बहुत एक मिक्स मैच कॉम्बिनेशन था, क्योंकि मैंने इतने सारे पॉडकास्ट करे हैं और मेरे को कभी भी हर बार एक रफनेस दिखी, मतलब मैं सबकी रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, बट आप दोनों की जोड़ी was very smooth, very smooth going. और मेरे को ये पॉडकास्ट में फील हो रहा था कि लाइक मेरे को कि कभी-कभी होता है कि मेरे को, मेरे को बहुत होस्ट करना पड़ता है जब मैं दो लोगों को होस्ट कर रहा हूँ, बट आप लोगों के टाइम पे मेरे को बहुत होस्ट नहीं करना पड़ रहा था, मेरा सारा टॉपिक पे ध्यान था, तो which is very smooth and very good. So बस मेरे को ये जानना है कि आप दोनों का जो रिलेशन है उसके बारे में आपके क्या थॉट्स है और वो कैसा है, लाइक उसमें क्या इमोशंस है?
बस वो तो हम उसके लिए कहेंगे रब ने बना दी जोड़ी, <laughs> भगवान ने बनाई है, इससे ऊंची और क्या बात हो सकती है।
जी।
और ये एक स्मूथनेस इसलिए भी है क्योंकि डेफिनेटली उसके बेसिस में स्पिरिचुअलिटी भी है।
हम्म।
हम दोनों एक दूसरे के साथ केवल लंच या डिनर्स पर ही नहीं जाते, हम दोनों साथ में बैठ के मेडिटेशन भी करते हैं।
राइट। वाओ।
वो चीज़ की कंपेनियनशिप भी हमने की है। मैं कथा सुनाता हूँ तो वो सामने बैठकर सुनती है, और साथ ही साथ में अगर उसके मन में कोई विचार होता है तो मैं भी उसको सुनता हूँ।
हाँ।
हम दोनों ने एक दूसरे के गैप को, बहुत अच्छी तरह स्पेस को रिस्पेक्ट दी हुई है।
हाँ। जी।
और एक और बात है कि हम दोनों के देखो, एक रिलेशनशिप में जनरली फैमिली relationships में ये होता है कि भाई बच्चे हो जाते हैं तो वो एक ब्रिज बन जाता है दो लोगों का।
हम्म हम्म। राइट।
हम लोगों के एक वो भी रीज़न है और तीसरा रीज़न भगवान भी है।
हाँ।
जब बीच में हम दोनों के भगवान भी हैं तो कई बार ऐसा हो जाता है कि वो भी रफ फेसेस में हम लोगों को एक साथ रखते तो ये स्मूथनेस कोई कोई कोशिश करके नहीं बनाई गई है।
हम्म। हम्म।
हम लोग तो सहज चलते गए, एक दूसरे को रिस्पेक्ट देते रहे, अपनी अपनी डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट देते गए और उसका ये असर निकला कि अपने आप वो स्मूथनेस चलती चली गई।
जी। लवली।
समझना ज़्यादा शुरू किया, समझाना कम शुरू किया।
लवली। हाँ।
जब शादी हुई, मैं इतनी बड़ी आचार्य परंपरा से था, पर मैंने उसको कोई रूल नहीं कहा, कुछ नहीं समझाया, स्पेस दिया, कुछ भी रिस्ट्रिक्ट नहीं किया, इंस्पायर किया।
हम्म। स्पेस दिया। लवली। हाँ।
और वो अपने आप स्मूथनेस ले आया। हमने उसको एक्सेप्ट किया, उसने हमको एक्सेप्ट किया और वो एक स्मूथनेस आराम से बनती चली गई।
वाह।
और एक बहुत बड़ा रीज़न जो मैंने कहा, वो एक स्पिरिचुअलिटी भी उसके बीच का रीज़न है।
हम्म।
हमने उसको भी उतना ही इम्पोर्टेंट रखा अपने आपस में, और वो कहीं ना कहीं हमारी उस वाइब्रेशंस को भी एक दूसरे के साथ सिंक करती थी, जिससे बहुत आगे तक जाया जा सका।
जी। राइट। और भगवान करेगी बहुत आगे तक जाए और God bless you both.
Thank you, thank you.
और मैं बस ये बोलना चाहूँगा कि इतना स्ट्रॉन्ग ऑरा था आप दोनों का और इतना ज़्यादा पॉजिटिव फील हो रहा था और आपके दोनों के फेस पे बहुत ज़्यादा एक चमक है, बहुत ज़्यादा एक नूर टाइप है, बहुत ज़्यादा एक अट्रैक्शन है। सो, मैं तो बहुत जी।
देखो, भगवान सूरज की तरह, आपका चेहरा शीशे की तरह, चेहरा जितना साफ रखोगे उतना रिफ्लेक्शन भी अच्छा होगा।
हाँ। हाँ, वाह, परफेक्ट। लास्ट सवाल सबसे ही रहता है, how was your experience at AdornTalks हिंदी podcast? मैंने कैसा होस्ट किया?
Oh, it's full of love.
मेरे को कुछ आप टिप्स या कुछ भी क्रिटिसाइज या कुछ भी आप बताना चाहोगे?
<laughs> बस ऐसे ही मुस्कुराते रहो।
जी।
एक ह्यूमन की सबसे यूनिक चीज़ है ये स्माइल। गधा कुत्ता बिल्ली नहीं हंस सकते, इंसान हंस सकता है।
हाँ। जी।
हमको स्माइल, एक परफेक्ट स्माइल और एक परफेक्ट स्मेल ही एक परफेक्ट पर्सनैलिटी बनाती है।
हम्म।
आप ऐसे ही मुस्कुराते रहो और इन आपके पॉडकास्ट को सुनकर लोग भी ऐसे ही स्माइल देते रहें, खुश रहें।
जी।
मेरी ऐसी भगवान से प्रार्थना।
मेरी राधे राधे।
नमस्ते, राधे राधे।